नमस्कार स्वागत है आप सभी काम मैं हूँ आपके साथ रिशुतिया की विक्सत भारस संकल्प यात्रा के शुभारम के अफसर पर राजधानी रायपूर के सौमी विवेकनन्द सरोवर उद्यान में विभिन विभागो द्वारा स्टॉल लगाए गए इसका मुख्यमंत्री विश्नुदेव साहे ने अवलोकन किया मुख्यमंत्री साहे ने दो हितग्राही दीपक वाधवानी को प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के तहत आठ लाक रुपे और शबनूर बानों को पीम सुनिधी योजना के तहत बीस हजार रुपे का चेक रानी चंद्राकर और ओशा बाई को नवीन गैस कनेक्शन प्रदान किया साहे ने इसके बाद महिला बाल विकास विभाग के स्टॉल भी वहां पर पहुंचे और महिला सम्हू द्वारा बनाए गए मिलेट्स के उद्पाद की जानकारी भी ली साथी बीटी बचाओ बीठी सिवा केंद्र द्वारा 33 नागरिकों के आधार कार्ड अपडेट किये गए उधर राजधानी रायपूर के बुढ़ा ताला मैदान में यातरा की शुरॉवात मुख्यमंतरी विश्नुदेवस्ताई ने हरीजिजटी दिखाकर की कारेक्रम में रायपूर के चारो विधान सभा के विधायक उपस्तित रहे मुख्यमंतरी ने प्रदेश की जनता के साथ प्रधान मंतरी को वीडियो कौंटरेंसिंग के जर्य सुना मुख्य मंतरी विश्णु देव ने अपने भाशन में केंदर की सभी योजनाओं के बारे में बताया उन्होंने पत्रकारों से चर्चा करते हुए कहा कि आज विक्सित भारत संकल्प यात्रा का शुबारम 36 गड़ में भी हुआ केंदर सरकार की जो योजनाओं हैं उसे रथ और साहित्य माध्यम से निचले इस्तर तक पहुचाने का कारिय किया चाएगा अधिक से अधिक लोग भारत सरकार की योजनाओं को जानेंगे और लाव लेने का प्रियास करेंगे मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार व्यक्त किया उन्होंने कहा कि विधानसबा चुनाओं की वज़से हमारे प्रदेश में देरी से इस यात्रा की शुरुआत हुई आज विक्षित भारत संकल्प यात्रा का सुभारम हमारे प्रदेश में हुआ च्छतिरगड में विधानसबा चुनाओं की वज़से बड़ा देरी से इसका सुभारम हमारे प्रदेश में किये और भारत सरकार की जो योजना है रथ द्वारा और स्वाहितियों के माध्यम से निचले इस तर तक कहुँचाने का काम ये विक्षित भारत संकल्प यात्रा के माध्यम से होगा अधिक से अधिक लोग भारत सरकार की योजना को जानेंगे समझेंगे और उसका लाब लेने का कोशिश करेंगे और हम लोग का सोभाग है कि सवसर में हमारे देश के अस्तस्वी प्रधान मंतरी श्री नरेंद मोदी जी का उद्बुधन सुनने को हम सब लोगों को मिला तो सीमसाई ने हरी जंडी दिखाकर इसको रवाना किया राजधानी रायपूर के बुढ़ा तालाब मैदान में यात्रा के शुरूआत मुख्यमंतरी विश्णु देव साई ने हरी जंडी दिखाकर की कारेकरम में रायपूर के चारुविधान सभा के विधायक भी पहुंच जानकारी दी उन्होंने पत्रकारों से बाच्शीत करते हुए कहा कि आज विक्सित भारत संकल्प यात्रा का शुबारम च्छतिसगर में भी हुआ है कि इंदर सरकार की जो योजनाए हैं उसे रत और साहित्य की माध्यम से निचले इस्थर तक पहुंचाने का कारिय किया ज अधानी में इस्थर राज्य अतिती ग्रह में च्छतिसगर राज्य की लगभग 18 जिले के कवर समाज के जिला प्रतिनी दियों सहित सामाजिक लोगों ने प्रदेश अध्यक्ष हरवंश के नित्रित में मुलाकात की इस दौरान कवर समाज द्वारा मुख्यमंत्री को माला पहना कर सम्वानित किया गया मुलाकात के दौरान प्रदेश अध्यक्ष ने कवर समाज द्वारा आगामी दिनों में मुख्यमंत्री के सम्वान में आयोजित कारेक्रम में उन्हें आमंत्रित किया है इस पर मुख्यमंत्री ने कारेक्रम में शामिल होने के लिए आश्वस् संख्यमंद्री विश्णु देव से मुलाकात के दोरान प्रतीनी धी मंडल में कवर समाज के नकुल चंद्रवंशी बसंत दीवान सवीता साय टीकराम कवर संदीप कुमार पैकरा और मिला पैकरा अंजुना चंद्रवंशी मनिशा कवर संत लाल दीवान कुझ बिहारी पैकरा सहीत समाज की अन्य प्रदाधीकारी बड़ी संख्या में पहुंचे हुए धेर और उदर उपमुख्यमंत्री बनने के बाद विजशर्मा का कवर्दा में प्रिथम आगमन पर भव्य स्वागत किया गया लोगों में उनके स्वागत को लेकर गजब का उस्सा देखने को मिल रहा था स्वागत के लिए उम्रे जन सेलाब के द्वारा उपमुख्यमंत्री विजशर्मा के कवर्दा आगमन पर फोल मालाओं और आतिश बाजी के साथ उनका स्वागत और अभिनंदन किया गया विजशर्मा के स्वागत के लिए राजनाद गाउं बाइपास से बाइक रैली निकाली गई रैली मुख्य बाजार मार्ग से होते हुए गुरु नानक चौक, रिशब देव चौक, एकता चौक, सिगनल चौक गांधी मैदान पहुँची जगा जगा पर लोगों की भीड ने पूरे उस्ता के साथ उनका स्वागत किया उपमुख्य मंतरी विजशर्मा की बाइक रैली ठाकुर्देव चौक के पास पहुँची जहां पर विभिन संगठनों के दुआरा लड़ों से तौल कर उनका अभिनंदन भी किया गया उपमुख्य मंतरी विजशर्मा का स्वागत काफिला गुरुद्वारा पहुँचा वहाँ पर उन्होंने माधा टेक कर राज्य की प्रगती सम्रिद्धी और खुशाले की कामना की स्वागत के क्रम में विजशर्मा कबीरधाम जिले के ग्राम अगरी दश्रंगपूर पनेका इंदौरी धरंपूरा बिरकोना रानी सागर छिरहा पहुची जहां पर ग्रामीन जनों और समाज प्रमुखों ने उनका भवे स्वागत किया वरिष्ट बीजेपी नेता एवं राइपूर दक्षिन विधायक ब्रजमोहन अगरवाल ने बुढ़ा तालाब और आसपास के शेत्र का रिरिक्षन किया इस अफसर पर राइपूर कलेक्टर सरवेश्वर भूरे नगर निगम की वरिष्ट पारशद मिर्तियूंजे दुबे अमर बंसल बीजेपी के पदाधिकारी और नगर निगम और जिला प्रशासन अधिकारी भी पहुँचे हुए थे इस अफसर पर ब्रजमोहन अगरवाल ने कहा कि बुढ़ा तालाब में दुर्गा मंदिर से लगकर चान्नी चौक की तरफ जाने वाली सडकों को बंद कर डिक्री कॉलेज और दानी गर्ड स्कूल की दिवार से लगा कर चोपार्टी का निर्मान किया जा रहा है जो अनुच के तुगलगी आदेश के तहत सडक को बंद किया जाना दुर्भागे पूर्ण है ब्रजमोहन ने कहा कि 15 दिनों के भीतर इस सडक को रहागीरों के लिए खोला जाए उन्होंने कहा कि हम जन प्रतेनीधियों को कोई भी काम जन भावनाओं और जन सुईधाओं को देखकर कर न चाहिए इस सडक के बंद होने से हजारों लोग प्रभावित हुए हैं स्कूल कॉलेज की बच्चियां भीड़ भरे मुख्य मार्ग में ना जाकर इसी रास्ते का प्रियोग करती थी इसमें एक मात्रा जुबा है यहां पर नई रोड बनाने की बया किसी रोड को बंद कर दिया गया है यह पहले रोड थी और इसमें लगबग 10,000 बच्चे दानी स्कूल के बच्चे डिगरीगल्स कॉलेज के बच्चे S.E.S.T. हॉस्टल के बच्चे काली बारी स्कूल के बच्चे यह बच्चे इस रोड से अपने घर जाते थे जो अभी काली बारी चौक में फस्ते हैं और उसके लिए इस रोड को चालू करने की बात हम लंबे समय से कर रहे थे अभी मैंने केलेक्टर को और बाकी अधिकारियों को निर्देश दिया है कि इस रोड को फिर से चालू किया जाएगा इसके लिए दानी स्कूल में एक गेड बनाए जाएगा जो चांदनी चौक की तरफ गेड बंध है उसको खोला जाएगा और रिस्टिक्टेड हाइट का बेरिकेट लगाकर जिसमें खाली लाइट वेकल्स अंदर जा सके उसके लिए इसको ओपन किया जाएगा योग एक इंसान को योगासन प्रानायाम ध्यान और आत्मसंयम के माध्यम से एक संतुलित और शांत जीवनशली अपनाने में मदद करता है योग एक प्राचीन भार के विज्ञान है जो शारिरिक मालसिक और आध्यात्मिक स्वास्ते को बनाय रखनी के लिए विक्सित किया गया है जिसके लिए प्रति दिन योगा भ्यास करना जरूरी है ये कहना है योग इंस्टिटूट की निदेशक गुरुमा डॉक्टर हंसा जैदेव योगेंद्र का जो 16 सम्बर को एक दिन के राइपूर प्रवास के दौरान 300 से अधिक अनुयायों को सम्भोधित कर रही थी उन्होंने आगे कहा कि अपने कर्मों के प्रति श्वास के प्रति अपने विचारों और अपने शब्दों के प्रति सजबता रखना ही योग अभ्यास का महतपुन हिस्ता है और यह अभ्यास आपको जीवन में उन्नती की ओर लेकर चाएगा और इसलिए मैं इंडियन योग की प्रेशिट की प्रेशिट यानि सारे योग के दुनिया प्रेश्ट के बड़े-बड़े उसके पैपर्स और हम लोग यही सोच रहें कि और दर नर्मदा पुरम के शाष्के नर्मदा महा विद्याले के सांस्कृतिक हौल में प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी की विक्सित भारस संकल्प यात्रा का शुभारम कारिकरम शनिवार 16 दिसंबर को जिला मुख्याले में किया गया इस कारिकरम का शुभारम होशंगाबाद विधायक डॉक्टर सीता सरन शर्मा सोहागपूर विधायक ठाकूर विजयपाल सिंग और बीजेपी जिलाध्यक्ष माधवदास अगरवाल दौरा दीप प्रशुरित कर किया गया कारिकरम स्थल पर स्क्रीन पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कारिकरम का लाइव प्रसारन दिखाया गया उसके बाद विधायक डॉक्टर सीता सरन शर्मा विधायक ठाकूर विजयपाल सिंग बीजेपी जिलाध्यक्ष माधवदास अगरवाल वो कलेक्टर नीरज ने हरी जुन्टी दिखाकर विक्सित भारत संकल्प यात्रा और गारंटी यात्रा को रवाना किया यह यात्रा शहर में और प्रतिक गाउं-गाउं तक पहुंचेगी कि रधान मंत्री बोजी की गारंटी के रत गाउं-गाउं में और शेहर सेहर में जा रहे हैं इस संकल्ब के साथ कि भारत को विक्सित बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और ये गारंटी ले रहे हैं भारत के प्रधानमंदी नरेंद्र मोधी जी और इसलिए इस रत को हम मोधी की गारंटी रत बोल गाएं हमने ये देखा है कि प्रधान मंत्री मोधी जी ने जो भी बात कही है उसको पूरा किया है इसी कारण से हमने उसको नया नाम दिया है मोधी की गारंटी है आज इस मोजी की गारंटी रख को ले करके हम गाउं गाउं और शहर सहर में जाएंगे आम जनता तक विकास की गाथा को पहुचाएंगे और नए विक्सित भारत के निर्मान में दानमंदी मोजी जी के साथ आगे बढ़ेंगे स्थानियत से संबंदित विधयक को वर्तवान सरकार उसी रूप में राजयपाल को भेजेगी और दूसरी बार राजयपाल को इसकी मनजूरी देना समयधानिक बाद्यता होगी ये बाते जारकन मुक्ति मोर्चा की महा सच्चेवस सहय प्रवक्ता सुप्रियो भटाचारिय ने जारकन मुक्ति मोर्चा कारयले में आयोजुद प्रेस कॉन्फरेंस में कही उन्होंने कहा कि राजभवन से मिली सलहा और संदेश में एक बड़ा राजनितिक संदेश है कर नहीं है कि एक साल तक किसी विध्यक पर राजेपाल कुंडली मार कर बैठे रहें सरनाधन के विध्यक को भी लटका कर रखा गया स्थानेता विध्यक ज्वारगंड की पहचान से जोड़ा मामला है सबसे ज़्यादा उपेक्षित यहां के आदिवासी और मुलवासी होते आएं हैं इसी के लिए तो अलग राज्य की लड़ाई हुई थी इस लड़ाई को कमजूर कैसे करेंगे हम हर हाल में उस कमिट्मेंट को पूरा करेंगे भटाचारे ने कहा कि राज्यसरकार लोगों की रक्षा के लिए किसी भी हद तक जाएगी और यह सुनिशित करेगी कि सुप्रियों ने कहा कि खतियान हमारी पहचान है जिसके पास खतियान है वही इस्थान ये कहलाएगा राजित में करमाट भी शुरू है आप समने देखा कि भीछले वर्ट वोजार बाइस हुमारा राज्य विधान सबाने दो मर्तकून विदेख सर्वसमत्ति से पारिख करके राजिपाल की क्या नुमदन के लिए दिया देखा उसके पच्छा वो दो एक तो सानियता का मुद्धा दूसरा सड़ना घंपुप्र की बात है पहरत तो मानी राजिपाल लोगों ने कहा कि नहीं सही बाते नहीं है सही परंपरा नहीं है और अपना सवाह इसमें जरूर्द गच करें और धर राजभवन के समक्ष अधिकांश लोग अपनी हक और अपनी मांगो को लेकर जूचते हुए नजर आते हैं और ततकालीन सरकार से अपनी मांगो की और अपने हक के आंदोलन करते नजर आते हैं वहीं आज बीजेपी के नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बावरी ने राजभवन के पास धरना इस्थल का दौरा किया उन्होंने देखा कि कैसे अपने मांगो के लिए लोग काफी लंबे समय से कपकपाती ठंड में बैठे हुए धरना दे रही हैं महीं दूसरी और एक ऐसे आंदोलन कारी से भी मिले जो हमें आजादी दिलाने का काम किया है ल उन्हें माला और शॉल भेट किये और उनके पैर चुकर आशिरवाद भी लिया और कहा कि आपकी मांग जायज है और इसे पूरा करने के लिए प्रियासरत रहूँगा और शीत कालिन सत्र में आपकी आवाज उठाने का कारी करूँगा इस सरकार ने तो दबा कही रखा इस सरकार ने उन तमाम आवाजों को जो उनके कानों में बारा के तरफ चूपती थी उससे बचने के लिए उन्होंने हमेशा परियासी किया और इसका नतीजा रहा कि आज इजारकन की सरकार अपने को कानोनी सिंगत्ये में पहसा हुआ भी अगर उनको कोई रोकने तोकने वाला कोई उनके जो कर्तब बहुस्तों याद दिलाने वाला रहता है तो आज सरकार इस सिस्क्री में नहीं रहती है यह मैं इतना जरूर जानता हूं कि इन लोगों को जिस तरह से सरकार ने ठगा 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 जो सभी वर्गों को है लेकिन और उधर चर्ज के पास से नाबालिक यूपति का आपरहन कर सामोही को दुषकर्म की घटना को अंजाम देने वाले छे आरोपियों को पुलस ने ग्रफतार कर लिया है इनमें चार नाबालिक हैं जबकि दो यूबग बालिक हैं यह जानकारी अपने कार्याले में आयोजू दिसम्बर को केस दर्च किया गया था इस केस में शामिल आरोपियों की ग्रफतारी के लिए हट्या डियस्पि राज मित्रा के नेतरतों में टीम का गठन किया गया था सिटी एस्पी ने बताया कि नाबालिक लड़की 5 दिसम्बर को जो जो सिरिंग में अपने ही गाउं के रहने वाले दोस्ते मिलने गई थी लेकिन नौद संबर को दोसे जगडा होने के बाद नावालिक अकेले ही शाम को जो जो से रिंग से पैदल सतरंजी होते हुए खूटी की और जा रही थी उसी क्रम में सतरंजी के पास आरोपियों की नजर नावालिक पर पड़ी आरोपियो ओपी शेत्र के गाउं इस्थित पत्थर जटान पर ले गए यहां आरोपियों ने नावालिक के साथ जबरन रेप की घटना को अंजाम दिया कि जिनान नौबारा तैश को टुपोदाना ओपी शेत्र के अंतरगर्प राप्तरी के शमय खोटी की रहने वाली एक नावालिक पच्ची के शाथ में एक शामुद दुश्करम की खटना परते भी दित्वी थी इस आलोग में राप्तरी के शमय से ही राची पोलीस शमेदन सिल्जा को बेखते हुए तेजी से उस लड़की के बताये गए सबी अस्तनों पर पुलीस टीम जो है वो रेड कर मासूल किये थे इस घटना को कार्ण में अंकित करते हुए पुलीस शुपा दिक्षा घटिया के में सिल्ट में एक टीम घठं किया गया था जिसमें और अगली खबर रोता से है जहां विवाहिता का गला दबा कर हत्या कर दे गई है और बचने के लिए विवाहिता को फासी पर लटका कर आत्म हत्या का रूप दे दिया गया घटना रोता जिली के करगहर थाना श्रेतर के मोहनपूर की बताई चा रही है मृतका के पिता ने बताया कि उन्होंने अपनी बेटी की शादी करगहर थाना श्रेतर के मोहनपूर गाउं के निवासी आकाश कुमार से की थी लेकिन शादी के बाद से पती समेत ससूराल पक्ष के लोग लगातार दहेच को लेकर लड़की को प्रतारित किया करते थे इसक अस्पताल सासाराम में पोस्मॉर्टम कराकर परिजनों को शव सौंप दिया है घटना के बाद परिजनों में गुहराम मचा हुआ है और दर एक युवक का शव दावत थाना श्वेत्र के पडरिया में पेड से लटके हुए पोलिस ने बरामत किया है पेड़ पर युवक के शव को लटकते हुए देख इलाके में संसनी फैल गई शवकी शिनाक्त दावत थाना शेत्र के कमल राम की बेटी फूल बदन कुमार की रूप में हुई है शवकी शिनाक्त के बाद परीजनों में कुहराम मच गया मिरतक युवक के परिजन ने बताया कि फूल बदन घर से पिछले दो दिन पहले घूमने के लिए निकला था परिवारवालों का कहना है कि ये आत्मत्या नहीं बलकि हत्या है युवक की हत्या करके उसके शब को पेड़ से लटका दिया गया है और उसे आत्मत्या का रूप दिया गया है बगवान राम की नगरी आयोध्या में बिजली की समस्या ना हो और वो जगमगाती रहे इसके लिए एंटी पीसी टांडा आ गया आया है एंटी पीसी आयोध्या में 40 मेगवाट का सोलर पैनल का प्रोजेक्ट शुरू किया गया है जिसके माध्यम से राम की नगरी जगमगाएगी इस प्रोजेक्ट का प्रारम राम मंदी की शुबारम के पहले करने के लिए 10 मेगवाट का उत्पादन इसी महीनी के अंति तक शुरू कर दिया जाएगा बाकी 30 मेगवाट का उत्पादन मार्च तक शुरू कर दिया जाएगा NTPC के जीम ने बताया कि सर्यों के किनारे प्लांट पर काम शुरू हो गया है इतने में आयोध्या को बिजडी परियाप्त हो जाएगी यदि भविश्य में और आवेश्यक्ता होगी तो इसको बढ़ाया जाएगा क्या सप्लाई के लिए भी कोई बात्चीत अभी होई या कुल परियास आप हो जाएगा जो पावर वहां से जन्रेट होगा उधर ही अजुद्या सिटे में ही लगेगा एक्स्टरनाल तो जहीं सर जो है आम आतर डिस्रूप्शन में हम लोग नहीं है तो जो ईपी जितना रिक्वार्मेंट है वो उसी से मिट्राई और इसे के साथ राज्ये से जूड़ी हुए ख़वरों में मेरे साथ फिलाल इतना ही नमस्कार